केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती का ऑफिशियल वेबसाइट पर आज के डेट में दो परीक्षाओं से संबंधित नोटिस जारी किया गया है। सीएसबीसी का ऑफिशियल वेबसाइट पर दो परीक्षाओं से संबंधित नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं, पंद्रह नवंबर 2021 आज के डेट का नोटिस है। तो चलिए इस नोटिस को सबसे पहले डाउनलोड करते हैं और देख लीजिए इस नोटिस में क्या कुछ दिया हुआ है। और आप लोग बिहार पुलिस कांस्टेबल चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट लिखित परीक्षा रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो इसके बारे में भी आगे आप लोगों को बताएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार उन्नीस, यह जो संबंधित है सत्रह सौ बाईस पदों पर 2019 में बिहार पुलिस driver की वैकेंसी आई थी। driver पोस्ट से संबंधित यह नोटिस है। इसमें ड्राइविंग टेस्ट के बारे में बताया गया। अभी जो है सत्रह सौ बाईस पोस्ट का फिजिकल चल रहा है। फिजिकल जो शुरू है पंद्रह नवंबर से, यानी आज से शुरू हो गया है। और इससे रिलेटेड भी आगे आप लोगों को नोटिस दिखाएंगे आज कितना स्टूडेंट अपीयर हुआ था और क्या कुछ कारणों से इसमें छांटा गया है, डॉक्यूमेंट में क्या कुछ चेक किया जाता है, इसके बारे में भी आगे आप लोगों को बताएंगे। तो आज से पंद्रह नवंबर से चालू है और चौबीस नवंबर तक है। इसमें ज़्यादा कैंडिडेट नहीं है, नौ हज़ार लगभग कैंडिडेट है, तो चौबीस नवंबर को यह कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद जैसे ही फिजिकल कंप्लीट होगा, इसके पंद्रह दिन के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ तारीख से ड्राइविंग टेस्ट भी लिया जाएगा। driver पोस्ट के लिए जो मेरिट बनता है ड्राइविंग टेस्ट में मार्क्स के अनुसार, इसमें अलग अलग है, गाड़ी के अकॉर्डिंग इसमें मार्क्स मिलता है और जिस अकॉर्डिंग आप गाड़ी चलाइएगा उस अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेगा। तो यह जो ड्राइविंग टेस्ट शुरू है आठ दिसंबर 2021 से शहीद राजेंद्र प्रसाद सिंह राजकीय उच्च विद्यालय पटना हाई स्कूल गर्दनी बाग में ड्राइविंग टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। तो उससे संबंधित पंद्रह दिन पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस दे दिया गया है, तो यानी आपको तैयार रहना है ड्राइविंग टेस्ट के लिए। अभी फिजिकल चल रहा है, तो चौबीस नवंबर को जैसे ही फिजिकल कंप्लीट होगा, फिजिकल में जितने भी कैंडिडेट पास होंगे सभी का ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा और जो भी कैंडिडेट फिजिकल में पास होंगे सभी का एडमिट कार्ड तीस नवंबर 2021 को ड्राइविंग टेस्ट से संबंधित ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। और अगर आप एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड नहीं कर पाते, तीन दिसंबर 2021 एवं चार तारीख को जाकर सीएसबीसी का ऑफिशियल ऑफिस से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। और ड्राइविंग टेस्ट के समय आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना है और एडमिट कार्ड पर डेट दिया हुआ रहेगा, स्थान का नाम, सब कुछ डिटेल्स में रहेगा और निर्धारित तिथि पर ही आपको जाना। अगर आप नहीं जाते हैं तो आपकी उम्मीदवारी को रद्द कर दी जाएगी, क्योंकि इसमें मेरिट जो है ड्राइविंग टेस्ट के अकॉर्डिंग ही बनना है और किसी भी चरण को आपको छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पर है अनिवार्य ड्राइविंग टेस्ट में आपको सम्मिलित होना। और इसके बाद है, इसके लिए आपको जो भी है विज्ञापन के समय जो भी दिया हुआ था शर्तें सभी को पालन करना है। अपने समय पर जो भी एडमिट कार्ड पर रहेगा एडमिट कार्ड लेकर जाना है और सभी मूल प्रमाण पत्र भी आपको साथ में लेकर जाना है। इसके बाद है वैध फोटोयुक्त पहचान पत्र, जिसमें कोई एक voter ID card, Aadhaar card, driving licence मूल में ओरिजिनल लेकर जाना है और इसमें ड्राइविंग टेस्ट सही तरीके से चेक किया जाएगा। तो ये है विज्ञापन से एक साल पूर्व, यानी उनतीस नवंबर 2018 या इससे पहले का आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। इसके बाद एक चीज़ और जोड़ दिया गया, कोविड उन्नीस वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र। आपको ये डाउट होगा कि क्या ये एग्ज़ाम जो है, जैसे दरोगा एग्ज़ाम हो गया, बीपीएससी एग्ज़ाम, क्या इसमें भी कंपलसरी किया जाएगा? तो इसमें बहुत ज़्यादा कैंडिडेट रहता है, इसलिए इसमें नहीं किया जाएगा। वैसे आप समय से कोरोना का टीका ले लीजिएगा और इसमें वैक्सीनेशन का प्रमाण पत्र मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और आने वाले समय में हो सकता है कि जब ज़्यादा मात्रा में सभी को टीका लग जाएगा तो उस समय कंपलसरी किया जाएगा, कोई भी एग्ज़ाम हो या फिर दूसरा चीज़ हो। तो वैसे आप समय से टीका ले लीजिएगा। इसके बाद है आठवें नंबर पॉइंट में विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार उन्नीस में वर्णित सभी शर्तें प्रावधानों को आपको जो भी दिया हुआ है सभी को पालन करना है। अगर आप नहीं करते तो अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप समझ लिए सत्रह सौ बाईस पोस्ट का जो ड्राइविंग टेस्ट अभी चल रहा है, सत्रह सौ बाईस driver पोस्ट का भी फिजिकल चल रहा है। फिजिकल जैसे ही कंप्लीट होगा तीस तारीख को एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा इसी महीने में, और आठ दिसंबर से ड्राइविंग टेस्ट भी लिया जाएगा। एक और पोस्ट का ड्राइविंग टेस्ट होना बाकी था। दो हज़ार बीस में अंठानवे पदों पर वैकेंसी आई थी, तो इसका भी फिजिक ड्राइविंग टेस्ट इसी के साथ लिया जाएगा। फिजिकल पहले ही कंप्लीट हो गया अंठानवे पोस्ट का, तो उससे संबंधित भी आप नोटिस देख लीजिए। अब चलिए दूसरा नोटिस देख लीजिए। यह होमगार्ड driver पोस्ट से संबंधित है। दो हज़ार उन्नीस में विज्ञापन संख्या जीरो थ्री दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत अंठानवे पदों पर होमगार्ड के अंतर्गत driver की वैकेंसी आई थी और ड्राइविंग टेस्ट होना बाकी है। फिजिकल पहले ही ले लिया गया है तो ड्राइविंग टेस्ट होना बाकी है, तो इसका भी ड्राइविंग टेस्ट आठ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से लिया जाएगा। तो पहले ही नोटिस दे दिया गया है और इस नोटिस को चेक करने के लिए आप सी एस पी सी का ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद होमगार्ड टैब पर क्लिक कीजिएगा। वहाँ पर आज के डेट में पंद्रह नवंबर को आपको नोटिस दिख जाएगा। तीस नवंबर को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। अगर एडमिट कार्ड में किसी प्रकार का प्रॉब्लम है या नहीं डाउनलोड हो रहा है तो तीन तारीख को आप जाकर सी एस पी सी का ऑफिस से भी प्राप्त कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर निर्देश दिया हुआ जिस तरह से driver पोस्ट का था इसी तरह से यहाँ भी होमगार्ड driver पोस्ट में भी दिया हुआ। अब चलिए तीसरा नोटिस देख लीजिए। अब चलिए प्रेस विज्ञप्ति देख लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती बिहार पटना, यह प्रेस विज्ञप्ति है, यानी मीडिया को यह जानकारी दी गई और इसी के अकॉर्डिंग कल पेपर में न्यूज आएगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा परिषद के विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार उन्नीस बिहार पुलिस driver से संबंधित है, सत्रह सौ बाईस पोस्ट से संबंधित है। पंद्रह नवंबर 2021 यानी आज से फिजिकल का आयोजन किया जा रहा है। और यहाँ पर आप देख लीजिए क्या कुछ कारणों से फिजिकल में या फिर अभ्यर्थियों की उम्मीदवारी रद्द की जाती है। तो देखिएगा आप, आज जो बुलाया गया था टोटल 524 अभ्यर्थियों को फिजिकल के लिए, जिसमें से 423 अभ्यर्थी फिजिकल में एपियर हुआ है, बाकी एपियर नहीं हुआ है। और इसमें से 70 अभ्यर्थी जो है दौड़ में फेल हो गया है। टोटल बचा यहाँ पर तीन सौ उनचास अभ्यर्थी। तीन सौ उनचास में से छः अभ्यर्थी ऊंची कूद, गोला फेंक, लंबी कूद में भी फेल हो गया। तो इस तरह से टोटल बचा है यहाँ पर तीन सौ तैंतालीस अभ्यर्थी। अब तीन सौ तैंतालीस अभ्यर्थियों में से बत्तीस अभ्यर्थी सीना माप और ऊंचाई में फेल हो गया। तो हाइट भी मापा जाता है और पुरुष अभ्यर्थियों को सीना भी मापा जाता है। तो बत्तीस अभ्यर्थी इस तरह से फेल हो गया। अब जो बचा है टोटल तीन सौ ग्यारह अभ्यर्थी। अब जो भी बचा है इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा।
और एग्जाम देते समय ओ एम आर सीट पर जो भी आप सिग्नेचर करते हैं और थंब का भी इम्प्रेशन उसी समय ओ एम आर सीट पर लिया जाता है, अंगूठा निशान, तो इसको भी मैच किया जाता है। और साथ में अगर डॉट होता है तो राइटिंग भी मैच किया जाता है। ओ एम आर सीट पर लिखाया भी जाता है चार से पाँच लाइन अनुच्छेद और इसे भी मिलाया जाता है। अगर कोई भी भिन्नता होती है तो यहाँ पर छांट दिया जाता है। तो यहाँ पर आप देखिएगा चार अभ्यर्थियों को खिलाफ एफ I R भी हुआ है। यहाँ पर सातवें नंबर पॉइंट में चार अभ्यर्थियों का लिखित परीक्षा में अपने स्थान पर दूसरे को बैठाने के कारण चेहरा एवं अंगुलांक नहीं मिला। अंगुलांक यानी होता है, इसका अर्थ हुआ कि अंगूठा का निशान नहीं मिला है, अतः उनके विरुद्ध प्राथमिकी अंकित करते हुए थाना को अग्रेषित किया गया है। तो अभ्यर्थी को अरेस्ट भी कर लिया जाता है और एफआईआर भी दर्ज किया जाता है, थाना को फिर सौंप दिया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अच्छे तरीके से फिजिकल में चेक किया जाता है। तो अगर आप किसी दूसरे को बैठाकर एग्जाम दिलाते हैं तो अगर आप चाहिएगा कि ये पास हो जाएगा तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अच्छे तरीके से चेक किया जाता है। और ओ एम आर सीट पर जो भी आप राइटिंग लिखते हैं उसको भी मैच किया जाता है, साथ में अंगूठा निशान को भी चेक किया जाता है, फोटो को भी मैच किया जाता है, सिग्नेचर को भी मैच किया जाता है। तो ये सारी प्रक्रिया है। और इसके बाद है कोरोना से रिलेटेड गाइडलाइंस है कि कोरोना से बचाव से संबंधित पूरी प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है। और यह फिजिकल जो चलेगा 24 नवंबर 2021 तक। जैसे ही फिजिकल कंप्लीट होगा इसके बाद 8 दिसंबर से ड्राइविंग टेस्ट का भी आयोजन किया जा रहा है। तो आप ड्राइविंग टेस्ट को भी अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा और विज्ञापन में देख लीजिएगा जो भी कंडीशन उसी अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है। अलग अलग गाड़ी के अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेगा, ट्रक के लिए अलग, जीप के लिए अलग, सभी गाड़ी का अलग अलग मार्क्स है। और यहाँ पर आप देखिएगा विशेष कार्य पदाधिकारी का सिग्नेचर आज के डेट का 15 नवंबर 2021 का यह प्रेस विज्ञप्ति है। और आप लोग बिहार पुलिस कांस्टेबल चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट रिजल्ट का वेट कर रहे हैं तो आप देखिएगा परीक्षा जो लिया गया था 14 मार्च और 21 मार्च को, आठ महीने से अधिक का समय होने जा रहा है, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं दिया गया है। और यह सी एस पी सी पर डिपेंड करता है, हो सकता है कि रिजल्ट में और देरी किया जाए, क्योंकि अगर देखिए अगर फिजिकल driver पोस्ट के जस्ट बाद लेना रहता तो बहुत पहले ही होमगार्ड कांस्टेबल का फिजिकल का शेड्यूल देना बाकी था पाँच सौ इक्यावन पोस्ट का, तो उसका भी शेड्यूल नहीं दिया गया है। यानी अब driver के जस्ट बाद किसी भी पोस्ट का फिजिकल नहीं लिया जाएगा। तो सी एस पी सी हो सकता है कि एक डेढ़ महीने के बाद अब फिजिकल आयोजन करेगा, पंद्रह दिसंबर या फिर दिसंबर लास्ट जनवरी। तो अगर फिजिकल लेट लेट से लिया जाएगा तो आप लोगों का रिजल्ट भी लेट से दिया जाएगा। अगर सी एस पी सी पंद्रह दिसंबर से फिजिकल लेना चाहेगा तभी आप लोगों का रिजल्ट बीस पच्चीस तारीख तक नवंबर में दिया जाएगा, नहीं तो इसमें भी और देरी किया जा सकता है। फिजिकल से लगभग एक महीने पहले रिजल्ट दिया जाएगा, बहुत पहले भी रिजल्ट नहीं दिया जाएगा। फिजिकल से बीस दिन पहले फिजिकल का एडमिट कार्ड जारी किया जाता है, एक महीने पहले लगभग रिजल्ट दिया जाएगा और इसके एक सप्ताह बाद एडमिट कार्ड दिया जाएगा। तो अब ये सब कुछ सी एस पी सी पर डिपेंड करता है, अभी कोई भी फिक्स डेट नहीं है। उम्मीद है कि एक सप्ताह में रिजल्ट दे दिया जाएगा अगर पंद्रह दिसंबर से फिजिकल लेना रहेगा तो। अगर दिसंबर महीने में फिजिकल नहीं लिया जाएगा तो रिजल्ट में आप लोगों को और देरी हो सकता है। अगर चाहेगा जनवरी से हम फिजिकल का आयोजन करें तो थोड़ा सा और रिजल्ट में आप लोगों को देरी देखने को मिल सकता है। अगर पंद्रह दिसंबर से फिजिकल लेना रहेगा तभी इस महीने में बीस तारीख या पच्चीस तारीख तक रिजल्ट दिया जाएगा।